So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ आईएमपी शेयर्स की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूं उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो वीडियो की शुरुआत हम करेंगे MAZAGON DOCK SHIP BUILDERS LIMITED के साथ। स्टॉक की बात करें तो लास्ट ट्रेडिंग सीजन मॉर्निंग में शेयर ने काफ़ी अच्छे रिटर्न्स दिया, बट उसके बाद हमें गिरावट भी देखने को मिलती है। स्टॉक अगर देखें करेक्शन बता रहा है। आफ्टर यहाँ पर अगर देखोगे एक महीने की एक तरफा ग्रोथ के बाद स्टॉक में करेक्शन आ रहे हैं, बट अपकमिंग ट्रेडिंग सीजन्स में इतने बड़े इवेंट्स इसमें आने वाले हैं जिससे स्टॉक में नए ऑल टाइम हाई भी क्रिएट हो सकते हैं। हालांकि कुछ बड़े फर्म्स का ये भी कहना है कि स्टॉक 20% तक का फॉल बता सकता है। तो यहाँ पर अगर देखें, मैंने लास्ट ट्रेडिंग सीजन भी आपको एक चीज़ बताई थी जो निर्मल बांग जी है उनकी ओर से यहाँ पर अगर देखें clearly MAZAGON DOCK SHIP BUILDERS में उनकी ओर से कहा गया कि स्टॉक में जो टारगेट है, नया टारगेट उन्होंने दिया है 4143 का। उनका मानना है कि स्टॉक डाउन साइड जा सकता है 20% माइनस में। तो एक बड़ी बड़ा स्टेटमेंट जो है इनकी ओर से दिया जा रहा है और जिस वजह से इस चक्कर में अगर आप देखोगे स्टॉक कंटिन्यू गिर रहा है। लास्ट फाइव डेज में ऑलमोस्ट स्टॉक 10% से ज़्यादा की गिरावट यहाँ पर बता चुका है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो 10% यानी 578, 570 के अराउंड गिर गया, यानी और यहाँ पर अगर देखें 500 से ज़्यादा ये शेयर गिरने वाला है। अभी अगर देखें तो 5125 तक ट्रेड कर रहा है और 4143 तक के टारगेट इसमें डाउनसाइड की ओर के हमें दिए जा रहे हैं। तो यहाँ पर इसके लेवल्स को हम बाद में डिस्कस करेंगे, बट यहाँ पे मैं एक चीज़ आपको क्लियर कर देता हूँ कि स्टॉक अगर गिरता है तो काफ़ी बड़े डिस्काउंट में आपको ये शेयर मिलेगा। एक क्वालिटी बेस्ड स्टॉक आपको डिस्काउंट में मिलेगा, क्योंकि आने वाले टाइम में इसके रिजल्ट्स आ रहे हैं, प्लस रिजल्ट्स के साथ साथ एक डिविडेंड का अनाउंसमेंट भी हो सकता है। तो इस चीज़ के लिए आपको यहाँ पर रेडी रहना है। तो यहाँ पे इसकी डिविडेंड हिस्ट्री को पहले हम देख लेते हैं। तो डिविडेंड हिस्ट्री की अगर हम बात करें तो कंपनी की ओर से पहले कई बार यहाँ पे अनाउंसमेंट किए गए हैं डिविडेंड के। यहाँ पर आप क्लियरली देखो company almost seven times dividends announce कर चुके हैं सिंस two thousand, two thousand twenty one से कंपनी यहाँ पर डिविडेंड दे रही है।
और पैटर्न में डिविडेंड कंपनी देती है, एक इंटरिम डिविडेंड रहता है, एक फाइनल डिविडेंड रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर देखें कंपनी की ओर से पहले फाइनल डिविडेंड का अनाउंसमेंट किया जाता है, फिर कंपनी की ओर से एक इंटरिम डिविडेंड दिया जाता है। <clears throat> तो ये 2021 से ऐसे ही डिविडेंड दे रहा है, ठीक है। 2021 में फरवरी के महीने में इसने इंटरिम डिविडेंड दिया था, फिर एक बार फाइनल डिविडेंड दिया था, फिर उसके बाद अगर देखें 2022 के जनवरी में यहाँ पर अगर देखें इंटरिम डिविडेंड दिया, फिर फाइनल डिविडेंड दिया, फिर इंटरिम डिविडेंड दिया। फिर 2023 की बात करें तो कंपनी ने फाइनल डिविडेंड दिया, सितंबर की बात करें 2023 की, फिर 2023 के नवंबर में इसने इंटरिम डिविडेंड दिया। तो एक चीज़ आप यहाँ पर देखो, 2021, 2022, 2023, यहाँ पर तीनों ही साल कंपनी की ओर से सितंबर में डिविडेंड के अनाउंसमेंट हुए हैं, क्योंकि अगस्त के अराउंड राउंड इसके रिजल्ट्स आ जाते हैं। तो यहाँ पर अगर देखें तो इसके क्वार्टर वन के रिजल्ट्स कब आएंगे, तो मार्केट स्क्रीनर की ओर से अगर देखिए डेट यहाँ पर इनकी ओर से दी गई है 8 अगस्त 2024, क्वार्टर वन 2025 की अर्निंग रिलीज हो सकती है, ठीक है। 8 अगस्त 2024 को इसके जो रिजल्ट्स है, क्वार्टर वन के जो रिजल्ट्स है वो आएंगे। और यहाँ पर अगर देखें जब भी इसके रिजल्ट्स आएंगे तब कंपनी की ओर से यहाँ पे अगर देखें अनाउंसमेंट हो सकती है एक डिविडेंड की। तो यहाँ पर बिल्कुल आप रेडी रहो कि सितंबर के महीने में अगर आप देखोगे तो डिविडेंड यहाँ पर कंपनी की ओर से दिया जा सकता है, फाइनल डिविडेंड कंपनी यहाँ पर दे सकती है। तो इसके लिए रेडी आपको यहाँ पर रहना चाहिए। तो बिल्कुल पॉजिटिव रहो। और 23 जुलाई आ रही है, यानी बोनस यहाँ पर अगर देखें बजट आ रहा है, बजट 2024 यहाँ पर अनाउंस होगा। और बजट में अगर देखें ये शेयर्स रिकमेंड किए जा रहा है सत्तर करोड़, सत्तर हज़ार करोड़ के अराउंड तक अगर देखा जाए GARDEN REACH और मझगांव एक गवर्नमेंट के साथ एक बड़ा कॉन्ट्रैक्ट इनका होगा। और वही बात करें GARDEN REACH SHIP BUILDERS की भी, तो स्टॉक बेहतरीन है, दो हज़ार चार सौ बासठ रुपये के अराउंड क्लोजिंग दिया। कई बड़े फर्म्स पॉजिटिव है। यहाँ पर मझगांव में भले ही नेगेटिव नज़र आ रहे हैं कई लोग, बट GARDEN REACH में पॉजिटिव है, पॉजिटिव टारगेट्स इसमें दिए जा रहे हैं। दो हज़ार चार सौ बासठ रुपये के अराउंड स्टॉक ने क्लोजिंग बताई। सत्तर रुपये के अराउंड राउंड अगर आप देखो शेयर गिरा, पिछले पाँच दिन से एक सौ बहत्तर रुपये गिरा है, बट एक महीने में तेज़ी आप देख सकते हो। यहाँ पर हाल ही में इन्हें प्रोजेक्ट मिला, एक डील इनकी हुई 840 करोड़ की, GARDEN REACH SHIP BUILDERS और इंजीनियर्स की यहाँ पर डील हुई है मेक ओशियन रिसर्च वेसल्स बनाने के लिए। और इस डील के बाद अगर देखिए स्टॉक में और एक अच्छा जंप आ, आया भी था कल। यहाँ पर अगर देखें मॉर्निंग में आप खुद भी देख सकते हो, यहाँ पर मॉर्निंग में हमें एक अच्छी रैली देखने को मिलती है, उसके बाद भले ही गिरावट रही हो।
यहाँ पर डील हुई है एनसीपीओआर के साथ। बिल्कुल यहाँ पर अगर देखें एनसीपीओआर है ही क्या, national centre centre for polar and ocean research company, तो इसके साथ इनकी डील हुई है। तो इसके ऊपर आपको फोकस रखना चाहिए। 840 करोड़ बयालीस महीने के अंदर अंदर इम्प्लीमेंटेड इम्प्लीमेंट किया जाएगा इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट के ऊपर, तो इसके ऊपर आप फोकस रखो। कोचिन शिपयार्ड को हम डिस्कस करने वाले, इसके लेवल्स को हम देखने वाले हैं। कोचिन शिपयार्ड की बात करें दो हज़ार पाँच सौ पचास रुपये का शेयर है, बहत्तर रुपये पैंतालीस पैसे के अराउंड गिरावट रही। हालांकि मॉर्निंग में बढ़त रही थी लास्ट ट्रेडिंग सन, पाँच दिन में तीन सौ तैंतीस रुपये गिर चुका है। तो यहाँ पर कोचिन शिपयार्ड को हम डिस्कस कर लेते हैं, इसके लेवल्स क्या हो गए और हमें किन पॉइंट्स के ऊपर यहाँ पर ध्यान देना चाहिए। तो हम यहाँ पर आ जाएंगे, इस पर्टिकुलर शेयर को डिस्कस यहाँ पर कर लेते हैं। यहाँ पर हम सर्च कर लेंगे कोचिन शिपयार्ड, बिल्कुल ऊपर ही हमें मिल गया। तो यहाँ पर अगर देखें कोचिन शिपयार्ड में वन आवर के टाइम फ्रेम पर अगर आप देखोगे तो स्टॉक यहाँ पर कहीं ना कहीं हमें एक डबल टॉप बनाता हुआ नजर आता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखो एक डबल टॉप स्टॉक बनाता हुआ हमें दिखाई देता है और कहीं ना कहीं अगर आप ध्यान से देखोगे तो एक सपोर्ट भी स्टॉक ने अगर देखें तो ब्रेक किया है। तो ए वाला जो सपोर्ट है इस पर्टिकुलर शेयर की ओर से ब्रेक किया गया और अपसाइड की ओर से अगर आप देखोगे तो शेयर में यहाँ पर इस पर्टिकुलर रेंज से एक रेजिस्टेंस भी इसने फेस किया, तो एक डिसेंडल टाइप ट्रायंगल जो है इस शेयर में देखने को मिलता है और यहाँ से ब्रेकडाउन के बाद स्टॉक में गिरावट यहाँ पर आनी स्टार्ट होती है, ठीक है। तो यहाँ पे गिरावट कब कहाँ तक आ सकती है, शेयर कहाँ तक गिर सकता है, कौन से लेवल इंपॉर्टेंट है। तो डाउन साइड की ओर से अगर देखिए ए वाली रेंज काफ़ी हद तक इसके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि इस पर्टिकुलर लेवल पर ही सपोर्ट है, क्योंकि यहीं पर अगर देखें जो ब्रेकआउट मिला था यहाँ से तभी स्टॉक में एक अच्छी तगड़ी रैली हमने देखी। तो अभी ये शेयर ऊपर जाके सीधा डाउन साइड की ओर आ सकता है और इस पर्टिकुलर लेवल के ऊपर अगर देखें ये सस्टेन कर सकता है और सस्टेन अगर कर लेता है तो स्टॉक में एक अच्छी ग्रोथ आ सकती है। सस्टेन यहाँ पर दो हज़ार तीन सौ साठ रुपये का ये लेवल है, यहाँ पर उम्मीद है कि ये सस्टेन कर ले। तो देखते हैं आगे क्या होगा, क्योंकि 2360 के लेवल से ही स्टॉक में ब्रेकआउट यहाँ पर हमें मिला था लास्ट ट्रेडिंग सीजन्स की अगर हम बात करें तो, क्योंकि बड़े टाइम फ्रेम पर भी अगर आप देखोगे तो यहाँ से स्टॉक में कई सारे गैप अप्स भी हुए हैं। इन गैप को भी फील करने स्टॉक आ सकता है। अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो शेयर में और एक बड़े फॉल आ सकता है। इस पर्टिकुलर रेंज के अराउंड अगर देखें स्टॉक आने की कोशिश यहाँ पर कर सकता है, तो ये रेंज भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी। और टू our के टाइम फ्रेम पर भी अगर आप देखोगे तो स्टॉक में आप देखो यहाँ से ब्रेकआउट मिला, फिर ऊपर गया, फिर सस्टेन करके ब्रेकआउट मिला, फिर ऊपर गया, फिर सस्टेन कर सकता है, फिर ऊपर की ओर जा सकता है। तो कुछ इस पैटर्न में ये शेयर आगे बढ़ सकता है। तो देखेंगे पैटर्न ब्रेक होता है या फिर फॉल आता है। हालांकि यहाँ पर अगर देखिए यहाँ से अगर मैं एक ट्रेड लाइन भी बनाता हूँ टू आवर के टाइम फ्रेम पर ही अगर मैं एक ट्रेड लाइन भी बनाता हूँ यहाँ से स्ट्रेट ट्रेड लाइन, तो यहाँ से हमें कहीं ना कहीं एक राइजिंग वेज टाइप चैनल बनता दिखता है। इस राइजिंग वेज टाइप चैनल का ब्रेकडाउन देखने को मिलता है और यहाँ से स्टॉक में एक फॉल कंटिन्यू हो सकता है। तो कुछ ऐसी चीज़ें भी हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो देखेंगे आगे स्टॉक में क्या होता है। अब बात कर लेते हैं एक स्प्लिट शेयर की। स्प्लिट शेयर का नाम क्या है, तो बिल्कुल यहाँ पर हम सर्च कर लेंगे। स्प्लिट शेयर का नाम है रुशील डेकोर लिमिटेड। तीन सौ छत्तीस रुपये का शेयर है और कंपनी की ओर से एक स्प्लिट का अनाउंसमेंट किया गया है। स्प्लिट कितना दे रही है कंपनी, तो यहाँ पर अगर देखें स्प्लिट दे रही है टेन एस टू वन का, यानी एक शेयर दस शेयर में टूटेगा। वो नौ अगस्त 2024 से पहले बाय करोगे तो बिल्कुल आपको इसका बेनिफिट मिलेगा। ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं इस पर्टिकुलर शेयर को लेकर इस वीडियो में। I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो तो इनका एनालिसिस कर लेना। साथ ही telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Thank you.